दोस्तों, इतिहास के पन्नों में एक दुखद घटना, जिस घटना ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। ये एक ऐसी घटना थी जिसमें बहुत सारे लोगों की जान कुछ ही घंटों में चली गई। ये घटना उस टाइटैनिक की है जो कि उस सदी की सबसे विशाल जहाज था। दोस्तों, उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में एक ऐसा समुद्री जहाज बनाया गया जो इस धरती का सबसे बड़ा समुद्री जहाज था, जिसका नाम टाइटैनिक रखा गया। दोस्तों, टाइटैनिक की कहानी शुरू होती है उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआत में। उस समय जर्मनी और ब्रिटिश में एक दूसरे से बेहतर करने की होड़ मची थी। दोनों एक दूसरे से आगे निकलना चाहते थे। इसी कारण दोनों में होड़ लगी थी बड़े से बड़े जहाज निर्माण करने की और एक दूसरे से बेहतर बनाने की। इसी बीच ब्रिटेन सरकार ने एक ऐसा जहाज बनाने का फैसला किया जिसका बराबरी करने वाला दूसरा कोई जहाज ना हो, जो एक आलीशान महल से भी बड़ा और सुंदर हो। ये जहाज बाहर से जितना ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता, उससे कहीं ज़्यादा ये जहाज भीतर से सुंदर था। बाहर का दृश्य किसी बड़े होटल से कम नहीं था। दोस्तों, ब्रिटिश सरकार ने इसे बनाने के लिए व्हाइट स्टार लाइन कंपनी को इसका ठेका दिया। इसके बाद इकतीस मई उन्नीस सौ नौ को दुनिया का सबसे बड़ा जहाज बनाने का काम शुरू हुआ। इस विशाल टाइटैनिक जहाज को बनाने के लिए इंजीनियर और कारीगर ने मिलकर करीब तीन सालों में समुद्र में चलने वाला एक विशाल जहाज का निर्माण कर डाला। इस टाइटैनिक जहाज को सोलह अलग अलग कंपार्टमेंट में बनाया गया था, जिसकी वजह से ये पूरी तरह से वाटर टाइट था। इसकी इसी खूबी की वजह से इसे कभी न डूबने वाला जहाज कहा गया। टाइटैनिक जहाज दो अप्रैल उन्नीस सौ बारह ईस्वी को पूरी तरह से समुद्र में चलने के लिए बनकर तैयार हो चुका था। जब सरकार ने इसके पहली यात्रा के लिए तारीख निर्धारित किया तो लोग इसमें पहली यात्रा के लिए काफी उत्साहित थे। सभी ने इस यात्रा के लिए अपना अपना टिकट बनवाना शुरू कर दिया। अब टाइटैनिक पहली यात्रा के लिए पूरी तरह से तैयार था। इस टाइटैनिक जहाज की पहली यात्रा को देखने के लिए उस बंदरगाह पर करीब एक लाख लोग पहुंचे थे। इस तरह से टाइटैनिक अपनी पहली यात्रा साउथहैम्पटन से यात्री को लेकर अमेरिका के लिए निकल पड़ा। हालांकि टाइटैनिक जहाज समुद्र में चार दिनों तक सही तरीके से अपनी मंजिल की ओर ठीक ठाक से जा रहा था। जहाज में बैठे यात्री भी काफी खुश थे क्योंकि वो सभी एक बहुत बड़े जहाज में सवार थे। सभी यात्री खाते पीते और पूरी मस्ती करते हुए आगे बढ़ रहे थे। टाइटैनिक पर वो सभी फैसिलिटी उन्हें मिल रही थी जो उन्हें चाहिए। चौदह अप्रैल उन्नीस सौ बारह को रविवार की रात में समुद्र में काफी शांति था और आसमान में चांद भी नहीं था। इस कारण काफी अंधेरा था। काफी ज्यादा अंधेरा होने के वजह से टाइटैनिक के कैप्टन को आगे कुछ भी साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन अफसोस की बात यह थी कि उस समय टाइटैनिक जहाज में कैप्टन के सामने एक भी दूरबीन नहीं था जिससे सामने आने वाले चीजों को देखा जा सके। हालांकि कैप्टन की नज़र हमेशा सामने थी, लेकिन रात में काफी अंधेरा होने के कारण कुछ भी देख पाना मुश्किल था।
दोस्तों, टाइटैनिक जहाज हिमखंड चट्टानों से टकराने से पहले कैप्टन को कुल छह संकेत मिल चुके थे, लेकिन कैप्टन ने उस संकेत पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और वो तेजी से जहाज को आगे बढ़ाते रहे। उस समय रात होने के साथ साथ आसमान में चांद भी नहीं था, इससे काफी ज्यादा घना अंधेरा था, जिस वजह से कैप्टन को सामने विशाल हिमखंड चट्टान दिखाई ही नहीं पड़ा। लेकिन रात के ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर कैप्टन को लास्ट वार्निंग मिला कि उसके रास्ते में एक विशाल हिमखंड का चट्टान खड़ा है। जब तक कैप्टन को इस विशाल बर्फ की चट्टान के बारे में पता चला तब तक तो बहुत देर हो चुका था, क्योंकि उस समय टाइटैनिक जहाज किसी भी समय उस विशाल चट्टान से टकरा सकता था। जब तक कैप्टन को इस बर्फ के विशाल चट्टान के बारे में सटीकता से जानकारी मिली तब तक उस समय टाइटैनिक जहाज उस चट्टान से टकराने में बस पैंतीस सेकंड की दूरी पर था। इतने कम समय में इतने विशाल जहाज को रोकना या उसकी दिशा बदलना संभव नहीं था। सब कुछ जानने के बाद कैप्टन ने जहाज को दूसरी दिशा में मोड़ने का पूरी कोशिश की, लेकिन टाइटैनिक जहाज जब तक दूसरी दिशा में पूरी तरह मुड़ता इससे पहले ही उस विशाल बर्फ की चट्टानों से जा टकराया। ये टक्कर इतना जबरदस्त था कि इससे टाइटैनिक जहाज की एक साइड की ज्वाइंट कीलें सरक गई, जिससे जहाज के अंदर पानी काफी तेजी गति से भरना शुरू हो गया। जहाज के अंदर पानी निकालने वाले पंप की पानी निकालने की क्षमता जितनी थी उससे कई गुना ज्यादा गति से जहाज के अंदर पानी भर रहा था। इस वजह से जहाज से पानी निकालने वाले पंप भी इतना पानी निकालने में असमर्थ हो गया। इस प्रकार से धीरे धीरे टाइटैनिक जहाज के सभी कमरों में पानी भरना शुरू हो गया। दोस्तों, देखते ही देखते पूरा टाइटैनिक जहाज में आदमी की अफरा तफरी मच गई। लोग जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। हैरानी की बात तो यह थी कि टाइटैनिक जहाज में लाइफ बोट काफी कम था, क्योंकि टाइटैनिक जहाज कभी न डूबने वाला जहाज था, इसीलिए इसमें लाइफ बोटों की संख्या कम रखा गया था, क्योंकि जहाज के इंजीनियरों को लगता था कि यह जहाज कभी नहीं डूबेगा, इसलिए उनमें बोटों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इसलिए जहाज में सिर्फ बीस लाइफ बोट ही थे। इन बोटों में सबसे पहले महिला और बच्चों को बैठाया गया। बोटों की संख्या काफी कम होने की वजह से सभी बोट में नहीं बैठ सके, इसीलिए टाइटैनिक की इस घटना में सबसे ज्यादा पुरुषों की मौत हुई, क्योंकि सबसे पहले महिला और बच्चों को बोटों में बिठाकर बचाया गया। टाइटैनिक जहाज पर उस समय पूरा अफरा तफरी मच गई, क्योंकि सभी लोग बोटों में कूदकर अपना जान बचाना चाहता था। टाइटैनिक जहाज पर म्यूजिक बजाने वाले भी थे, जो कि टाइटैनिक डूबने तक म्यूजिक बजाते रहे, ताकि डूबते टाइटैनिक जहाज में जो उस समय जहाज में मौजूद थे उन्हें हौसला मिल सके। परंतु अफसोस की बात यह है कि म्यूजिक बजाने वाले सभी लोगों को भी नहीं बचाया जा सका और दोस्तों टाइटैनिक जहाज के साथ साथ उसकी भी मौत हो गई। इस तरह से टाइटैनिक जहाज में एक हिस्से में ज्यादा पानी भर जाने से वो हिस्सा समुद्र के नीचे की ओर और दूसरा हिस्सा ऊपर की ओर हो गया, जिसके कारण टाइटैनिक जहाज के बीच भाग में काफी ज्यादा दबाव बन गया, जिसके चलते टाइटैनिक दो हिस्सों में टूटकर अलग हो गया। इस प्रकार से टाइटैनिक जहाज के दो टुकड़े होकर समुद्र के अंदर डूब गया। दोस्तों, टाइटैनिक जहाज की इस घटना से लगभग पंद्रह सौ लोगों की जानें चली गई, लेकिन उसमें से कुछ लोगों ने सेफ्टी जैकेट पहनकर अपनी जान बचाने की कोशिश की, लेकिन अटलांटिक महासागर का पानी काफी ज्यादा ठंडा था, जिसके कारण लाइफ जैकेट होने के बावजूद भी उस यात्री की मौत हो गई। तो दोस्तों, इस तरह से एक विशाल टाइटैनिक जहाज समुद्र में समा गया। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।